नमस्कार सुवागते आपका नियूजवल इंडिया में आपके साथ मैहू पारूल क्यागी मौसम का मिजास बदल गया है और कोरोना काल भी चल रहा है ऐसे में मुज़ुर्गों और दिल के मरीजों को अपना विशेश ख्याल रखना चाहिए दरसल सर्दियों के मौसम में अस्पताल में भरती होने की दर और हार्ट टेक मरीजों की संक्या भी बढ़ चुकी है डॉक्टरों के नुसार सर्दी में कई बार हमारे शरीर को अवशक्ता के नुसार ऑक्सीजन और पोशक तत्वों की जरूरतों को पूरा करने के हिसाब से बौडी में परियाप मात्वा में खून पंप नहीं हो पाता है जिस वज़ा से जिनका दिल पहले से कमजोर है उन मरीजों को सांस की तकलीफ हो जाती है ऐसे में ठंड के मौसम में तापमान कम हो जाता है और इस वज़ा से बलड वेसल्स भी सिकुड़ जाते हैं जिसे शरीर में खून का संचार अवरोधित होता है और इसे हिर्दय तक आ परिशानिया आजकल लोगों में काफी ज्यादा बढ़ रही हैं जानिये डॉक्टर अविशेक शिवास्तर से कैसे इन तरह की परिशानियों से बचा जा सकता है और क्या को चुपाय करने चाहिए तो एसे लोगों को यही सरह दी जाती है बेसिकली कि अगरों सिभा के समय मॉर्निंग वाक अगर में जाते बाहर निकलते हैं अर्ली मॉर्निंग थोड़ा अवाइड करना चाहिए बैता रहे कि थोड़ा साह 9-10 वज़े तक निकले थोड़ा धूप निकला है ठंड कम हो जा रखना और ज्यारी रखना है बच्चों में होता है कंजेशन व γरां ज्यादा देखागय है कंजेशन ज्यादा होता है तो इसे बच्चों को भी गर्म कंप्डे वग electro पहना के अच्छे से रखना है उनको मोजा टूपी पेना के लखना है झो तुरण पैदा हुए जाड़े में जाड़े में कम हो जाता है जिसके वैसे कलिशियम कमी हो जाती है जिसमें प्रॉब्लम होती है कि रीड़ के हड़ियां कमजोर होती है इसमें अपने डॉक्टर की सला से कलिशियम और विटमिन डी का सेवन करते रहना चाहिए साथ ही साथ में आपको पनीर दूद या जो भी हायल प्रोटीन डाइट है या कलिशियम रिच्या वो लेते रहना चाहिए फ़लाल के लिए इतना ही आप देखते रहें नीज फॉल इंटिया